नमस्कार दोस्तों, pahadiayurvedic में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के सामने शिंघपर्णी का पौधा लेकर आया हूं और आज इसी पौधे के बारे में, इसी के फायदे और पहचान के बारे में आपको बताऊंगा। तो दोस्तों, शिंघपर्णी का जो पत्ता होता है वह करीबन पाँच इंच से लेकर बारह से लेकर चौदह इंच तक भी पाया जाता है। तो देख लीजिए, यह है शिंघपर्णी का पत्ता जो कि करीबन चौदह इंच तक लंबा है। दोस्तों, शिंघपर्णी का पौधे का जो तना होता है वह बिल्कुल पोपला होता है, इस तरह से देख लीजिए। जिस तरह से पपीतों का पत्ते का डंठल जो होता है पोपला, उसी तरीके से इसके भी डंठल जो है, जड़, तना, ये सभी पोपले होते हैं, नरम। इस तरह से देखिए, इस तरह से दबाने से बिल्कुल दब जाते हैं, ये देखिए। और दोस्तों, पत्तों के किनारे किनारे छोटे छोटे हल्के हल्के कांटे होते हैं, देख लीजिए ध्यान से कांटे भी, जैसे सत्यानाशी के पत्तों पे कांटे होते हैं उसी तरीके शिंघपर्णी के भी पत्तों पे कांटे होते हैं। और दोस्तों, पत्तों के पीछे का नीचे का डंठल और पौधे के जो भी तना डंठल, वो सभी लाल रंग के, हल्के लाल रंग के दिखाई देते हैं। मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये देखिए, देख लीजिए दोस्तों, यह डंठल लाल है। तो चलो दोस्तों, शुरू करते हैं इसके फायदे के बारे में। तो दोस्तों, यह आयुर्वेदिक जड़ी बूटी का तासीर आयुर्वेद के अनुसार बहुत ही ठंडा और शीतल होता है, मूत्रल भी होता है। दोस्तों, यह पौधा विटामिन तत्व से भरा हुआ माना जाता है। दोस्तों, ठंडा तासीर होने की वजह से इसके अंदर विटामिन सी पाया जाता है। इसके पत्तों में विटामिन सी की मात्रा बहुत ही अधिक होता है, जिसके वजह से यह लीवर के लिए काफी फायदेमंद माना जाता है। यह आयुर्वेदिक जड़ी बूटी की दवा शिंघपर्णी पेट के लिए काफी फायदेमंद है। पेट के अंदर एसिडिटी, सूजन, कब्ज या किसी भी तरीके के आंतों के अंदर जख्म, घाव, इन्फेक्शन, सभी पे यह फायदेमंद है। दोस्तों, विटामिन सी के अलावा इसके अंदर vitamin A, vitamin B six और विटामिन कॉम्प्लेक्स, बी कॉम्प्लेक्स का यूनिट इसके अंदर मिलता है। दोस्तों, यह शिंघपर्णी का पौधा शरीर के अंदर ब्लड सर्कुलेशन को लिमिट में करता है, हाई ब्लड प्रेशर को शांत करता है और एनीमिया के बीमारी वाले पेशेंट के लिए भी काफी फायदेमंद, या खून को भी बढ़ाता है और खून फिल्टर भी करता है। दोस्तों, यह पेन क्रिया को भी लिमिट में रखता है, जिसकी वजह से डायबिटीज, शुगर का भी प्रॉब्लम इससे समाप्त होने का चांस बना रहता है। दोस्तों, यह शरीर के दर्द पे भी काफी फायदेमंद है। दोस्तों, शिंघपर्णी का फूल, पत्ती और जड़, तना सभी आयुर्वेदिक औषधियों में इस्तेमाल किया जाता है। दोस्तों, इसका स्वाद जो है और महक जो है गोभी के पत्तों के जैसा ही होता है।
तो दोस्तों, इस शिंघपर्णी के पौधे के अंदर कैल्शियम, मैग्नीशियम, फास्फोरस का मात्रा भरपूर मिलता है, जिसकी वजह से यह शरीर को ताकत देता है और बीमारी से लड़ने वाले रोग प्रतिरोधी क्षमता को बढ़ाने का काम करता है। दोस्तों, इस पौधे के अंदर कैल्शियम की मात्रा अधिक होने की वजह से यह हड्डी को काफी मजबूत करता है, जिसके वजह से बोन्स लॉस होने के खतरा भी कम हो जाता है, हड्डी टूटने का खतरा कम होता है। दोस्तों, अपने ठंडे तासीर की वजह से यह पेशाब के अंदर होने वाले जलन को भी ठीक करता है और किडनी में हुए इन्फेक्शन के लिए भी यह काफी फायदेमंद है। दोस्तों, शिंघपर्णी के पौधे के अंदर पालक से दो गुना ज्यादा आयरन लोहा पाया जाता है, जिसके वजह से यह खून बनाता है, खून बढ़ाता है। दोस्तों, इसका तासीर ठंडा है, इसलिए यह बवासीर रोगियों के लिए भी काफी फायदेमंद है। दोस्तों, इस पौधे के अंदर विटामिन बी वन यानी थायामीन का मात्रा पाया जाता है, जिसके वजह से यह दिमाग के कई भी बीमारियों के इलाज के रूप में इस्तेमाल किया जा सकता है, जैसे टेंशन है या नींद का ना आना। तो दोस्तों, किसी भी तरीके का अगर ब्रेन का प्रॉब्लम हो तो आप इस साग का इस्तेमाल करेंगे तो आपको अवश्य फायदा होगा। तो दोस्तों, हजारों सालों से इस आयुर्वेदिक जड़ी बूटी शिंघपर्णी का आयुर्वेदिक औषधियों में इस्तेमाल किया जाता है। तो आप एक बार फिर से देख लीजिए, पहचान लीजिए, जरूरत पड़ने पर आपको काम आएगा। दोस्तों, इसके फायदे इतने में खत्म होने वाले नहीं। अगर किसी का हाथ पैर या कहीं भी जलन हो रहा है तो उस जलन के स्थान पर इसके पेस्ट को इसके पेस्ट को लेप करने से जलन में ठंडापन आएगा और जलन धीरे-धीरे नष्ट हो जाएगा। देख लीजिए दोस्तों, यह डंठल लाल है। तो शिंघपर्णी को पत्थर चूर के नाम से भी जाना जाता है, क्योंकि यह पत्थरों के या दीवालों के अंदर ही पैदा होता है। इस तरह से देख लीजिए। तो, तो दोस्तों, अब मैं आपको ये बता दे रहा हूँ कि इसे किस तरह से इस्तेमाल करना है। इसे सलाद के रूप में भी इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके पत्तों का रस निकालकर भी इस्तेमाल किया जा सकता है और इसके जड़ को सुखाकर चूरन बनाकर भी इस्तेमाल किया जा सकता है। दोस्तों, पत्थर चूर इसे इसलिए कहते हैं क्योंकि यह पथरी को गलाकर पेशाब के रास्ते से बाहर निकाल देता है। और दोस्तों, यह हार्ट के लिए भी काफी फायदेमंद है। दोस्तों, यह शिंघपर्णी शरीर के अंदर बैड कोलेस्ट्रॉल को भी कंट्रोल करता है और मोटापा के लिए भी काफी फायदेमंद है। यह अर्श और बवासीर को भी ठीक करता है। तो दोस्तों, हड्डी के अंदर कैल्शियम पतला हो जाता है, जिसके वजह से हड्डी में गांठों में दर्द होने लगता है, हड्डी टेढ़ी मेढ़ी होने लगती है, उसे गठिया कहते हैं, तो उसके लिए भी काफी फायदेमंद है। तो दोस्तों, यह शिंघपर्णी जो है आंखों के लिए भी काफी फायदेमंद है। दोस्तों, इसका चाय भी बनाकर आप पी। दोस्तों, शिंघपर्णी के पौधे की ऊंचाई करीबन तीन से चार फुट तक पाया जाता है। ये जो मैं पाया हूँ इसे आप देखिए, इसकी ऊंचाई करीबन ढाई से तीन फुट तक है। और ये देखिए, ये पीले पीले फूल है, पकेंगे और फिर ये सफेद हो जाएंगे, फूंक मारने पर उड़ने लगेंगे। वो भी फूल मैं आपको दिखा रहा हूँ। ये खिले हुए नहीं है, अभी फूल खिलेंगे कल तक, ये कली है।
दोस्तों, फूल खिलने के बाद इस तरह से सफ़ेद सफ़ेद रुई के जैसे हो जाते हैं और इसे फूंक मारने पर यह उड़ने लगते हैं। बहुत ही मज़ा आता है जब ये उड़ता है तो। बच्चे इससे खेलते भी हैं। तो दोस्तों, माना जाए तो दोस्तों माना जाए तो यह एक तरह का साग ही है, लेकिन इसे कोई खाता नहीं, क्योंकि इसके इसके चारों तरफ़ कांटे होते हैं, उस कांटों की वजह से इसे कोई खाना पसंद नहीं करते हैं। तो दोस्तों, यह एक आयुर्वेदिक जड़ी बूटी कैटेगरी में आ जाता है। तो दोस्तों, मैं उम्मीद करता हूं कि आप इस पौधे को पहचान चुके हो। जानकारी यही समाप्त करता हूं। अगर मेरी जानकारी आपको पसंद आए तो मेरे चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। दोस्तों नमस्कार, pahadiayurvedic.